नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, अगर आप लोगों ने अब तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर क्लिक करके नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि हम जो भी वीडियो अपलोड करें वो आपको आसानी से मिल जाए। दोस्तों, पिछले पार्ट में आप लोगों ने जाना था एंटीना स्विच के बारे में और आज हम आपको बताएंगे बीपीएफ के बारे में। जी हाँ दोस्तों, अगर आप लोगों ने पिछली वीडियो को नहीं देखा है, पिछले पार्ट को नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लिंक हमने डाल दिया है, वहां से जाकर आप देख सकते हैं। और बाकी पार्टों के भी लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं और हमने एक प्ले लिस्ट भी तैयार किया है mobile repairing के नाम से, और मोटर रिवाइंडिंग की अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो उसकी भी एक प्ले लिस्ट तैयार हमने की है। तो दोस्तों, आज का टॉपिक है बीपीएफ यानी कि Band pass filter. ठीक है, तो आज हम आपको बताएंगे Band pass filter के बारे में कि ये, ये मोबाइल का एक नेटवर्क सेक्शन का एक कंपोनेंट है। तो दोस्तों, Band pass filter का कार्य होता है नेटवर्क का। जी हाँ दोस्तों, ये नेटवर्क सेक्शन में होता है। दोस्तों, ये नेटवर्क सेक्शन में होता है। फ्रीक्वेंसी बैंड या फिल्ट्रेशन करता है। ठीक है दोस्तों, यह है फ्रीक्वेंसी बैंड जो होता है उसका फिल्ट्रेशन करता है। इसके पास दो कलर की कॉइलें होती हैं, टू कलर वाली जो कॉइलें मैंने बताई थी आपको, तो इसके आसपास ही मिलती हैं। और दोस्तों, ये पीसीबी में एक या दो या तीन भी हो सकते हैं। तो इसका मैं आपको थोड़ा सा रियल शेप यहाँ पे बना के दिखा देता हूँ। तो कुछ इस तरह का है, इस तरह की इसमें पिन होती हैं। ठीक है, यहाँ पे एक डॉट होता है, स्टील की बॉडी होती है। अब देखिए पीसीबी में ये कहाँ पे दिखता है, तो मैं आपको पीसीबी में आपको दिखा रहा हूँ।
तो दोस्तों ज़्यादातर ये भी पुराने ही सेट में मिलते हैं। तो ये तैंतीस दस है, नोकिया का पुराना मॉडल है, ठीक है। तो इसके अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पे ये लगा हुआ है, एक तो ये है और एक ये है, इसमें दो लगे हुए हैं, ठीक है। ये बीपीएफ है दोस्तों, और ये एंटीना स्विच है यहाँ पे, और ये पीएफओ है। तो यहाँ पे देखिए ये दो लगे हुए हैं। दोस्तों मैंने बताया था कि इसके पास टू कलर कॉयल भी लगी हो सकती है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक कॉयल है जो कि टू कलर कॉयल यहाँ इसके पास लगी हुई है, ठीक है दोस्तों। तो यही इसकी पहचान है, ज़्यादातर ये पुराने मोबाइल के अंदर आता था। अब आप ये सोच रहे होंगे कि मैं आपको पुराने मोबाइल के बारे में क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों आपको सबसे पहले बेसिक चीज़ें जानना ज़रूरी है, ठीक है। अगर आप, मैं सीधे ही आपको एंड्रॉयड मोबाइल, लेटेस्ट मोबाइल की जानकारी देने लग गया तो फिर आप सीख नहीं पाओगे, क्योंकि उनमें इतने पार्ट होते नहीं हैं, बहुत कम पार्ट होते हैं और कंबाइंड होते हैं। तो देखिए, इसलिए मैं आपको सबसे पहले पुराने मोबाइल से आपको सिखा रहा हूँ, पुरानी पीसीबी से आपको पार्ट पहचानना सिखा रहा हूँ, ताकि आप पहचानने में ज़्यादा आप हर मोबाइल का पार्ट पहचान सकें। फिर एंड्रॉयड मोबाइल की भी बारी आएगी। पहले इनके, पहले सिंपल जो मोबाइल है उनके कंपोनेंट के बारे में आपको बता दूं, फिर सभी तरह के पार्ट मैं आपको बताऊंगा धीरे धीरे, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये पहचान होती है इसकी बीपीएफ की, Band pass filter की, और इसका कार्य होता है नेटवर्क का। तो अगर इनमें से कोई भी एक ख़राब हो जाता है तो नेटवर्क से रिलेटेड समस्या हो सकती है, जैसे कि नेटवर्क वीक आना, नेटवर्क कम होना फिर ज़्यादा हो जाना, या कभी चले जाना, ऐसे होती है। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले पार्ट में। अगला पार्ट हमारा होगा, बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट है चार्जिंग रेगुलेटर का, चार्जिंग आईसी का। तो वो पार्ट आप ज़रूर देखें और उस पार्ट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम डाल देंगे, तो वहाँ से आप देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। अगर आप लोगों ने पिछले पार्ट हमारे नहीं देखे हैं तो वो भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे, वहाँ से आप देख सकते हैं। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक दीजिए, कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट कर दीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए और नए मेहमानों से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर क्लिक करके नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कीजिए ताकि हम जो भी वीडियो डालें आपको आसानी से नोटिफिकेशन द्वारा मिल जाए। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम सभी लिंक डाल देते हैं और हमने प्लेलिस्ट भी तैयार किया है mobile repairing के नाम से। mobile repairing की वीडियो देखना चाहते हैं तो उस पर उसमें जाके देख सकते हैं। और एक मोटर वाइंडिंग के नाम से प्लेलिस्ट बनाई है, उसमें मोटर वाइंडिंग की सभी तरह की वीडियोस आप देख सकते हैं। और दोस्तों सबसे पहले mobile repairing का मैं आपको बता दूं, उसके बाद फिर मोटर वाइंडिंग की भी वीडियो अपलोड मैं करूंगा। ठीक है दोस्तों, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।